सीरियल इमली में अब होगा जूमर वाला खेल, अब आप कहेंगे जूमर वाला खेल क्या होता है, घूमर वाला खेल तो हमने खूब सुना है, लेकिन वाट इस जूमर वाला खेल, वैल ये खेल आपको सिर्फ सीरियल इमली में ही दिखेगा, क्यूंकि जो चीनी है, उन्होंने पूरा का पूरा जूमर जो है इमली पर गिराने की कोशिश की है unfortunately वो ये नहीं जानती कि इस जूमर की गिरने के बाद हमारी इमली कदमा पूर तेज हो जाएगा एक बहन अपनी बहन को रास्ते का काटा समझती है इसलिए तो उसे इस दुनिया से हमेशा के लिए विदा करना चाहती है अब सीरियल में ये कोई नई बात तो है नहीं कि बहन ही बहन की दुश्मन बन जाती है बहन के पती को वो अपना बनाना चाहती है ऐसी कहानिया तो हम अकसर देखते चले आ रही है चेलिविजन पर अब चीनी का अल्टेमेंट प्लान है कि इमली को अपने रास्ते से हटाना है चाहे वो बेहोश हो जाए कोमा में चली जाए या मर जाए तो इलहा तो उसको सरफ अपने आपका रास जो है वो बहार आने से रोकना है तो इमली जो है वो सब को बताने जारी है कि चीनी का सब नाटक है और उसके वास प्रूफ है तो इसलिए चीनी बहुत हडबडा कि जूमर जो अल्रेडी रिपैर हो रहा है उसकी रस्ती खोल देती है जिससे इमली पहुंचने बाती फैमली तक जो अपनी बहन इमली को रास्ते से हटाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है आज उसे लगा कि उसका परदा फाश हो जाएगा जिसके चलते उसने इमली पर जूमर गिरा दिया जानदे इमली इमली मर जाएगी तो और गरबर हो जाएगा इमली को तो बचना ही होगा बट डिफिनेटली किस अद तक चोट लगी कैसे बचीजिगी अथर्फ कैसे उसे बचाएगा बट इखना है बट सिक्वेंस करने में मुझे बड़ा मज़ा आया डर भी लगा बहुत बार मैं देख रहे थी काउंटिंग कर रहे थी कब गिरने वाला है कब मुझे जाना है वो सब काफी कालकुलेशन करना पड़ा था काफी सेफटी था बड़ उसके बाद भी डर तो लगता है एक्सिडेंट बोल के नहीं होता है अब घर में जुमर की सर्विस चल रही थी एसी का फायदा उठाकर इमली ने अपनी चाल चल दी उदर घर वाले परिशान होगे अब भुवा जी चाहती है जैसे तैसे इमली और अथर्व का रिष्टा तूट जाए दोनों अपनी अपनी जिन्दगी में खुश रहें तो वह लेकिन आपको बता दे कि इस एक्सिडेंट के बाद बहुत कुछ ऐसा होगा जो आपने सोचा भी नहीं होगा खास करके चीनी ने इमली जो अपनी कुछ समय की यादाश को भूल जाएगी और उसकी बाद शुरू होगी सीरियल की एक नहीं कहानी मुंबै से प्रिया धवड के साथ ABP News Report के आगे